गुड इवनिंग स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपका हमारे YouTube channel target with Abhishek में। और इसमें देखेंगे बिग ब्रेकिंग अपडेट है 25th April लगभग शाम के शाम का ये पूरी अपडेट है, ठीक है। यूपी सरकार का प्रयागराज के छात्रों के लिए एक बड़ा आदेश है, ठीक है। 30 जून वाले आदेश जो न्यूज़पेपर में आप सभी को मिल गया होगा, ठीक है। उसके बाद कई सारी परीक्षाओं पर ग्रहण लग चुका है, चाहे वो यूपी पीसीएस हो चाहे वो यूपीएससी हो, ठीक है। और उसके बाद कई सारे ट्यूबवेल अभ्यर्थियों का जिनका अलॉटमेंट प्रक्रिया चल रही थी, दो डेट की अलॉटमेंट प्रक्रिया हो चुकी थी, उनके लिए भी ग्रहण लग चुका है, क्योंकि अगर ऑफलाइन प्रक्रिया फिर से की जाती है तो कई सारे मास इकट्ठा होंगे, कई सारे भीड़ इकट्ठा होगी, तो इस वजह से इन सारे चीज़ों को अपडेट को देखेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों कई सारे स्टूडेंट्स जो प्रयागराज में रह रहे हैं वो लगातार माननीय मुख्यमंत्री योगी जी को मैसेज करते रहे हैं, कई दिन से कर रहे हैं कि जो यूपी मतलब इलाहाबाद में है सारे हालात एक जैसे नहीं है, किसी स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, किसी को कुछ खाना मिल पा रहा है नहीं और किसी को नहीं मिल पा रहा है। ऐसे कई सारे लोगों ने मैसेज किया था Twitter पे और सारे मैसेज मेरे पास में पड़े हुए हैं, सबका मैंने स्क्रीनशॉट भी ले रखा है, ठीक है। तो वहाँ से आज एक न्यूज़ निकल के आए है राहत यूपी के थ्रू, प्रयागराज में रह रहे सिविल सेवाओं की तैयारी करने वाले ज़्यादातर इन्हीं स्टूडेंटों की तरफ से वो था, क्योंकि यही स्टूडेंट आगामी अपनी परीक्षाओं को लेकर यहाँ पे रुके हुए थे, ठीक है। तो तैयारी करने वाले प्रतियोगी छात्रों की मदद की मांग पर उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि सभी छात्रों के लिए भोजन की व्यवस्था की जाए, टेस्ट और चौदह दिन क्वारंटीन के बाद इनके घर इनके घर भेजा जाए, इनको घर भेजने का प्रयास किया जाए, ठीक है। देखिए ये स्पेशल ऑर्डर है और दूसरी बात ये है कि आगे की जो अपडेट है वो हम इसमें डिस्कस करते हैं। दोस्तों हमारा अगला न्यूज़ है 30 जून तक नहीं होगा कोई सामूहिक कार्यक्रम। देखिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने सभी डीएम को निर्देश दिया है कि 30 जून तक प्रदेश में किसी भी प्रकार की किसी भी सार्वजनिक व सामूहिक कार्यक्रम की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसके बाद की परिस्थितियों के अनुसार निर्णय लिया जाएगा। देखिए जिस हिसाब से ये कोरोना पॉजिटिव के केसेस बढ़ते जा रहे हैं लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में, उसके एहतियातन ये डिसीजन लिया गया है। रमजान में भी मुस्लिम समुदाय को समुदाय को ध, के धर्म गुरुओं ने घर में रहकर ही नमाज पढ़ने की अपील की है, इसलिए यह सुनिश्चित करें कि कहीं कोई आयोजन न हो। सीएम ने शुक्रवार को शाम के शाम प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। उन्होंने कहा कि किसी प्रकार की कोई नई व्यवस्था न शुरू हो। योगी जी ने अवैध शराब और गोकशी पर भी बड़ी कार्रवाई करने का आदेश दिया है, ठीक है। सीएम ने कहा कि कच्ची शराब की घटनाओं को रोके और गोकशी करने वाले पर एनएसए लगाया जाए, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट हिस्ट्री पर करे काम, ये सब उनके लिए है जो कोरोना पेशेंट है, इन सब चीज़ों के लिए। देखिए कई सारे ऑर्डर्ड हैं, इसमें कई सारे लोगों को लेकर सस्पेंस बना है कि जो आगामी हमारी परीक्षाएं हैं वो क्या सस्पेंड हो सकती हैं। तो दोस्तों मैंने कई सारे अपने वीडियो बनाया कि जिस हिसाब से ये कंडीशन बनती जा रही वो आगे भी, चाहे वो यूपीएससी का एग्ज़ाम हो, प्रीलिम प्रीलिम्स एग्ज़ाम हो आपका इकतीस मई वाला, और चाहे 21 जून का आपका पीसीएस का एग्ज़ाम हो, ये सारे भी इनकी डेट बढ़ने की 95 परसेंट चांसेस है, क्योंकि जैसे हालात हैं वैसे में तो कुछ भी ये सारी चीज़ें नहीं की जा सकती। तो अभी आप अपने तैयारी को जारी रखिए, जो भी होगा एहतियातन आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे शो किया जाएगा या हमारे चैनल के माध्यम से आपको दिया जाएगा। दोस्तों अब हमारी अपडेट है Tubewell Operator अभ्यर्थियों के लिए अलॉटमेंट जरूर सी चीज़। कई सारे लोगों का मैसेज मुझे जब से ये लोग न्यूज़पेपर में पढ़े तब से मुझे मैसेज मिला है और लगातार लोगों का फ़ोन कॉल मिला है, मैसेज मिला है। तो मैंने पांडे जी से टाइम निकाल के बाद ये पहले मैंने उनको मैसेज किया, फिर उनसे बात हुई, तो लगभग काफ़ी देर बात हुई। उनमें एक डिसीजन निकला है कि देखिए तीन तारीख के पहले तक हम कुछ भी नहीं कह सकते। अगर तीन तारीख के बाद ऑफिस खुलने का प्रोविज़न होता है तो ही वहाँ से कोई डिसीजन लिया जाता है। दूसरी चीज़ यह है कि कई सारे स्टूडेंट ने हमें कहा था कि सर एक बार आप ऑनलाइन प्रक्रिया के लिए बात कर लीजिए। तो सर ने एक चीज़ बताया कि देखिए प्रोसेस दो में से कोई एक ही हो सकता है, चाहे ऑफलाइन चाहे ऑनलाइन। अगर ऑनलाइन प्रक्रिया के लिए बात की जाती है तो आपकी जो ऑफलाइन प्रक्रिया दो डेट की हुई है जिनको डिस्ट्रिक्ट ऑर्डर, उनको भी कैंसिल करना पड़ सकता है, इसलिए हमें आपको इस डेट तक के लिए रुकना पड़ेगा। दूसरी चीज़ जब मैंने अवगत कराया कि 30 जून तक सर ऐसी कुछ न्यूज़ें चल रही हैं, सामूहिक कार्यक्रम के लिए अलाउ नहीं किया गया, तो उन्होंने कहा कि देखिए आप लोग एक काम और भी कर सकते हैं। जैसे मैंने उनको बोला कि सर कई सारे स्टूडेंट लगातार मैसेज भी कर रहे हैं, तो देखिए आप अपनी बात को योगी आदित्यनाथ जी माननीय मुख्यमंत्री या सिंचाई विभाग के मंत्री जो हैं, ठीक है, इनके साथ आप अपनी बातें रख सकते हैं। लेकिन एक रिक्वेस्ट आपसे वही से सब लोग अपनी बात को रिक्वेस्टली रखेंगे और पूर्णतः रखेंगे कि आपकी प्रक्रिया 2016 से शुरू हुई है, दो डेट में ऑनलाइन प्रक्रिया ऑफलाइन प्रक्रिया आपकी की जा चुकी है और उसके आगे की भर्ती कोरोना के चक्कर में रुकी हुई है। 30 जून तक भी हमारे कुछ अंदेशा नहीं लग रहा है, इस वजह से आप इस संदर्भ संज्ञान लें और हमारी अगली प्रक्रिया के लिए हमें सूचित करें या ऑनलाइन प्रक्रिया के लिए संदर्भित करें। तो दोस्तों देखो एक बात रखने की बात रखने का सिस्टम होता है, अगर आप पूर्णतः आप अपनी बात रखते नहीं हो तो दूसरे लोग भी जो इससे जुड़े अधिकारी होते हैं उनको उनके ऊपर गलत दबाव बढ़ता है। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप Twitter पे या कहीं से भी ये सारे मैसेजेस करते हैं, क्योंकि लगातार बच्चों ने शुरू कर दिया, क्योंकि उनको रोक तो सकते नहीं आप, तो ऐसे चीज़ें करने से पहले आप इनको रिक्वेस्टली सारी चीज़ें आपको शो करनी है, सारी चीज़ें बेहतर तरीके से और पूर्ण तरीके से लिखनी है, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अभी तक मुझे मेरे हिसाब से आपको तीन तारीख तक वेट करना चाहिए। जैसे ही ऑफिसेज खुलते, क्योंकि इन सब चीज़ों के लिए कमेटी होती, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन का डिसीजन नहीं हो सकता, तो पूरी अपडेट मिल सकती है उसके बाद। तो देखिए दोस्तों ये थी पूरी अपडेट। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। यूपी ये जो Tubewell Operator अलॉटमेंट के लिए मैंने केवल एक सिंगल ग्रुप बनाया, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, सभी लोग उसको ज्वाइन हो जाए, क्योंकि एक ही अपडेट के लिए मैं पूरी ग्रुप में सेंड कभी-कभी छूट जाता है, तो ताकि वहाँ पे सभी लोग को एक साथ मिल जाए। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।